ये है maono का A U B O three condenser podcasting microphone और इसे देखने के बाद सिर्फ ये करने का मन करता है।
तू ही ये मुझको बता दे, चाहूं मैं आना।
इसे मैंने परचेस कर लिया अमेज़न से बहुत ही स्पेशल प्राइस में, और वो प्राइस क्या है वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो बने रहना वीडियो के साथ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ इसकी सबसे पहले UNBOXING. तो ये है इस माइक्रोफोन का बॉक्स, जिसे ओपन करते ही आपको दिखती हैं चार चीज़ें। पहला ये thank you card, फिर आपको मिलेगा एक यूजर मैनुअल जिसमें माइक्रोफोन की पूरी डिटेल्स लिखी हैं, और ये है इसका एंटी विंड फोम कैप, और लास्ट में आपको मिलेगा एक पॉप फिल्टर जो कि काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। लेकिन असली माल इस फोम के नीचे है, जिसमें आपको मिलता है एक शॉक माउंट, उसके बाद हमारा माइक्रोफोन केबल जिससे हम रिकॉर्ड करेंगे, और एक वायर स्प्लिटर। फिर आपको मिलता है एक टेबल क्लैम्प और एक माइक्रोफोन आर्म जिसकी बिल्ड काफ़ी अच्छी है, और कुछ स्ट्रैप्स भी मिलते हैं वायर्स को टाइट करने के लिए, और एंड में हमारा ब्यूटीफुल सा माइक्रोफोन जो कि पूरी मेटल का बना हुआ है। तो बॉक्स के अंदर से इसके बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, लेकिन अब बात रहती है कि इसको ASSEMBLE कैसे करना है इसकी सारी चीज़ों को। तो ASSEMBLE करना बहुत ही ईजी है दोस्तों, आपको सिर्फ इसके मैनुअल को पढ़ते जाना है जो इसके बॉक्स में आपको मिलेगी, और इसको ASSEMBLE कर लेना है। क्या मैं ASSEMBLE करके भी दिखा दूँ? अच्छा चलो ठीक है, दिखा देता हूँ। तो पहले आपको इसके टेबल क्लैम्प को कुछ इस तरीके से लेकर अपने टेबल में टाइट कर लेना है, फिर माइक्रोफोन आर्म को लेकर इसमें प्लेस कर देना है, और फिर इसके स्क्रू को टाइट करके इसको फिक्स कर लेना है। पर ध्यान रखें ज़्यादा टाइट ना करें, वरना आपको इसको मूव करने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। फिर राउंड एंड राउंड और हमारा शॉक माउंट भी अटैच हो जाएगा। अब हमारे माइक्रोफोन को लगाते हैं, लेकिन ध्यान रखें ये जो maono की ब्रांडिंग है वो आपके फेस की तरफ होना चाहिए, क्योंकि इसका जो रिकॉर्डिंग चिपसेट है इसी डायरेक्शन में है। फिर इसके विंड कैप को लेकर कुछ इस तरीके से लगा दे माइक्रोफोन के ऊपर, फिर नीचे से इसके रिकॉर्डिंग वायर को कनेक्ट कर ले। थोड़ी सी मुश्किल होगी इसको कनेक्ट करने में क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइट रहता है। और एंड में पॉप फिल्टर को टाइट करके माइक के सामने प्लेस कर ले, और लो हो गया हमारा माइक्रोफोन रेडी टू रिकॉर्ड। तो ASSEMBLE तो हमने इसको कर लिया, लेकिन अब बात रह जाती है इस माइक्रोफोन की साउंड क्वालिटी की, कि क्या ये सिर्फ दिखने में अच्छा है या फिर इसकी साउंड परफॉर्मेंस भी अच्छी है। तो नो डाउट दोस्तों साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है इसकी मेरे ओपिनियन में, लेकिन मैं आप लोग के लिए क्लियर आपको हो जाए इसलिए इसकी COMPARISON लेकर आया हूँ बोया के B Y M one microphone से, जो कि हर यूट्यूबर कहता है बहुत ही अच्छी और शुरू में सब वही यूज़ करते हैं, और मैं भी अपनी इससे पहले जितनी भी वीडियोस थी सारी उससे ही बनाता था, रिकॉर्ड करता था। बट ये वाली वीडियो मेरी इससे इस माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है और आप जो अभी वॉइस सुन रहे हो इस माइक्रोफोन से इस माइक्रोफोन में रिकॉर्ड हो रही है। तो चलो मैं इसकी COMPARISON आपको दिखा देता हूँ। तो अभी जो आप वॉइस सुन रहे हो ये इस माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है maono के, और ये एकदम रॉ वॉइस है, बिल्कुल भी मतलब इसमें कोई भी इफेक्ट नहीं डाला हुआ है, बैकग्राउंड नॉइस नहीं हटी हुई है, और मेरा फ़ैन अभी ऑन है और जितनी भी बैकग्राउंड नॉइस है सारी ये चीज़ें सारी ये रिकॉर्ड कर रहा है। तो अभी आप जो सुन रहे हो एकदम रॉ वॉइस है, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि अगर आपका मतलब रूम में ऐसे रिकॉर्ड कर रहे हो आप तो कैसा ये साउंड क्वालिटी आपको देने वाला है। तो अभी आप जो वॉइस सुन रहे हैं इस बोया के माइक से रिकॉर्ड हो रही है और मैंने इसमें कोई भी एडिटिंग नहीं की है, रॉ वॉइस आप सुन रहे हैं। तो मेरा फ़ैन भी अभी ऑन है और बैकग्राउंड नॉइज़ भी पूरी आ रही है, तो आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि ये दोनों माइक में नॉइज़ कैंसिलेशन कैसे वर्क करता है और कैसी दोनों की साउंड रिकॉर्डिंग है।
और अब जो आप वॉइस सुन रहे हो ये बोया के माइक्रोफोन से ही रिकॉर्ड हुई है, बट ये एडिटेड वॉइस है। तो एडिट करने के बाद इसकी साउंड क्वालिटी कैसे निकल कर आती है और कैसे बैकग्राउंड नॉइस को ये हटाता है वो आपको सुनने को कुछ मिल रहा होगा। तो आप कंपेयर कर सकते हैं दोनों में कि कौन सा बेटर है। तो कंक्लूजन में आए दोस्तों तो ये माइक्रोफोन ना एकदम बेस्ट आउट ऑफ बेस्ट है। सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ में जिसमें मैंने इसको परचेस किया ना, उसमें तो कोई भी कंपटीशन नहीं है इसका, बहुत ही बेस्ट माइक्रोफोन है। बट इसमें एक छोटी सी लिमिटेशन ये है कि अगर आप मतलब घूम फिर कर वीडियो बनाते हो या ब्लॉग वगैरह करते हो तो इसको यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये ऐसे मतलब फेस टू फेस जैसे बैठ के मैं वीडियोज़ बनाता हूँ उसके लिए है। तो अगर आप मेरे जैसे वीडियोज़ बनाते हो, अगर एक कंटेंट क्रिएटर हो, तो आपको ये माइक्रोफोन ज़रूर परचेस कर लेना चाहिए। लेकिन आप बोया के एम वन माइक्रोफोन के साथ भी जा सकते हो, उसमें आपको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी देखने को मिल जाती है। आप ऐसे ओवरहेड वीडियोस भी बना सकते हो ऐसे सामने बैठकर, और उसके साथ साथ आप ब्लॉग में भी उसको यूज़ कर सकते हो। तो बोया के साथ आपको कॉलर माइक है तो उसमें बहुत सारी फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है। लेकिन ये माइक्रोफोन अगर आप ऐसे ओवरहेड वीडियो बनाते हो ना सामने बैठकर, तो आपके लिए एकदम बेस्ट रहने वाला है और बहुत ही अच्छी आपकी साउंड रिकॉर्ड करके देने वाला है। तो ये था मेरा पूरा ओपिनियन इस maono के माइक्रोफोन के ऊपर। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेक श्योर कि वीडियो को लाइक कर दें आप, और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में, और एक लाइक आपका बहुत ही हमें मोटिवेट करता है। और मुझे कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा कि मतलब मेरे वीडियोज़ में आपको क्या इंप्रूव और चाहिए और मैं क्या इंप्रूव कर सकता हूँ अपने वीडियोज़ में, और मैं उसको कोशिश करूँगा कि अपने वीडियोज़ में इंप्रूव करने की, अगर आपको कुछ कमी लगती है तो। तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूले, कमेंट करके आपके कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो मेक श्योर कि आप कमेंट कर दें और वीडियो में लाइक भी कर दें और हो सके तो शेयर भी कर दें। चलिए मिलेंगे बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।